फिर पुलिस की दो जिप्सी आती हैं जिनमें एसएचओ खुद आते हैं, सब इंस्पेक्टर आते हैं और एएसआई आते हैं कई सारे मिलके, करीब बीसों जवान आते हैं और वो <clears throat> हमारे साथियों को पकड़ना शुरू कर देते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
कितने लोग वो बता रहा था मुझे जो डीग की जेल में कुछ दिन रहा, कह रहा है डीग की जेल भरी पड़ी है मंत्री जी के झूठे लगाए मुकदमों से।
अच्छा।
विधायक साहिबा ने मेरी बेइज्जती की है, मुझे जलील किया है और <clears throat> मुझसे अपशब्द कहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
ओ जालिम कितना ही कर ले जुलम या तेरा जुलम सुना डर से। अब ये जो मुकदमा हुआ हमको एक सौ इक्यावन में जमानत मिल गई, लेकिन वो मुकदमा एज इट इज़ है आज भी।
हम्म।
वो इसलिए रखा उस मुकदमे को कि अभी अगर मुझे उसमें बंद करवाते तो हंगामा हो जाता।
हम्म।
फिर हमको थाने ले गए वहाँ पे, तो उस लड़के को बुला के उसके नाम से हमारे नाम मुकदमा दर्ज कराया गया। मैं ये कह रहा था, अगर अगर डकैती का मुझ पर मैंने डकैती करी है, हम सारे साथियों ने डकैती करी है, तो अभी तो हम जेल के ही अंदर हैं, अभी तो हम पुलिस के ही हाथ में, हमें छोड़ क्यों रहे हो?
ये आपका सवाल है हाँ। हम्म। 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 हम्म।
किसी भी सूरत में डरना नहीं है।
हम्म।
ये फर्जी लोग हैं, मक्कार लोग हैं। तो कहता है यार मैं मेरे मेरी गर्दन पे फंदा लगा पड़ा है, मेरे ऊपर दबाव है, एमएलए साहब से बात कर लो आप।
हम्म। हम्म।
ए, खुदा सू सिर्फ डरणिया हम, खुदा सू सिर्फ डरणिया हम, जातियरी जियल सुना डर से।
दोस्तों, मेवात इलाके के कामा विधानसभा में अभी हाल ही में एक मौलाना के ऊपर हंगामा हो गया, जिसके बाद कामा विधानसभा से विधायक जाहिदा खान के पुतले फूंके गए और इलाके के लोगों ने नाराजगी जताई। वहीं इस दौरान कुछ वीडियो सोशल मीडिया पर भी वायरल हुए, जिसमें साफ तौर पर देखा जा सकता है कि पुलिस के कुछ जवान हैं जो कहीं ना कहीं इलाके के लोगों को जिप्सी में डाल करके वहां से ले जाते हुए नजर आते हैं। वहीं जैसे जैसे वक्त बीता वैसे वैसे खबर ये भी आई कि इलाके के कुछ जिम्मेदार लोगों को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है और उसके बाद उनके ऊपर डकैती का मुकदमा दर्ज कर दिया गया, जिसमें एक नाम आता है मुख्तियार अहमद का, जो कि भावी उम्मीदवार हैं विधायक पद के कामा विधानसभा से। उनको भी हिरासत में लिया गया, उनको भी जेल में डाला गया। इसके अलावा मुख्तियार के और भी कई साथी थे जिनको हिरासत में लेकर के जेल में डाल दिया गया। खैर, फिलहाल हमारे साथ में मुख्तियार अहमद साहब हैं, उनसे बात करेंगे, जानेंगे कि आखिरकार ये पूरा मामला हुआ कैसे, किस तरीके से इनको हिरासत में लिया गया, किस तरीके से इस पूरे मामले ने तूल पकड़ा और उसके बाद में आगजनी हुई, यानी कि जो पुतले हैं उनको फूंका गया और उसके बाद में अब मुख्तियार साहब हमारे बीच में हैं, वो जमानत पर आ गए हैं। खैर, इसको लेकर के क्या कुछ कहते हैं वो मामला समझने की कोशिश करते हैं।
अच्छा मुख्तियार साहब, क्या हुआ था स्टार्टिंग से आप बताइए कि जब पुतले फूंके गए एक विधायक के, मतलब किस बात की नाराज़गी थी?
हमारे कामा मदरसे के पूरे इलाके का बड़ा मदरसा है, मरकज़ का मदरसा है, उसके ज़िम्मेदार हैं मौलवी हारून साहब।
हम्म। जी।
तो वो किसी मसले को लेकर जिम्मेदार आदमी और भी थे इलाके के, उनके साथ वो विधायक महोदय से मिलने गए उनके वहाँ पे।
हम्म।
तो उनके वहाँ जब गए तो एमएलए साहब के सामने वो प्रस्ताव रखा कि ये ये मसला है, तो एमएलए साहब उन पर भड़क गई।
हम्म। हम्म।
वहाँ पे एसडीएम भी थे, इलाके के और लोग भी थे जो एमएलए से मिलने आए हुए थे।
हम्म।
तो उसके बाद क्या कुछ हुआ, उसके बाद हमें जो पता चला, मौलवी साहब का एक वीडियो सोशल मीडिया पे आता है और वायरल होता है। उसके बाद हमारे और इलाके के लोगों के संज्ञान में आता है, जिसमें मौलाना ये कहते हुए दिखाई देते हैं कि विधायक साहिबा ने मेरी बेइज्जती की है, मुझे जलील किया है और <clears throat> मुझसे अपशब्द कहे हैं, और उन्होंने इलाके के सामने अपनी बात रखी और उन्होंने पंचायत का ऐलान किया।
हम्म। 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 हम्म।
तो हम कुछ साथियों ने मिलकर, इलाके के और बहुत सारे नौजवान थे जिनको इस बात को लेकर दुख था, उन्होंने ये तय किया कि हम विधायक महोदय का पुतला जलाएंगे, विरोध करेंगे कि उन्होंने गलत किया है, उसके लिए वो सार्वजनिक रूप से माफ़ी मांगें।
हम्म। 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 हम्म।
तो उसके उनके विरोध में हमने एक पुतला जलाया था कोसी चौराहे पर।
हम्म। ठीक है।
तो जैसे ही हमने पुतला जलाया, ये करीब साढ़े नौ दस बजे का रात में मामला रहा होगा।
अच्छा, ये कितने बजे का वाकया रहा होगा? हम्म।
दिन में ये प्रकरण सामने आया था, शाम को होते होते मौलवी साहब का एक वीडियो वायरल हो रहा था। उसके बाद हम पहुंचे मदरसे।
ठीक। ठीक है।
इस सब के बाद क्या हुआ, हमने पुतला फूंका, वहाँ पुलिस मौजूद थी, पुलिस की मौजूदगी में सारा काम हुआ। पुलिस जब ये काम हो गया पुतला फूंकने का, पुलिस भी चली गई, हमारे साथी भी चले गए।
अच्छा, नारेबाजी हो रही थी, पुतले फूंके जा रहे थे, कितने लोग थे उस टाइम पे?
नारेबाजी भी हुई, करीब सौ लोग थे।
मैं इलाके के सौ लोग वहाँ इकट्ठा हो गए।
हाँ, कम बढ़ती सौ लोग थे वहाँ पे नौजवान, नाराज़गी जताने के लिए।
हाँ। नाराजगी जताने के लिए। हम्म, ठीक है।
तो उसके बाद सब लोग अपने अपने घर लौट गए। उसके बाद ये हुआ, हमारा ऑफिस है वहीं पे, मेरा खुद का ऑफिस है कोसी चौराहे पर ही।
हम्म।
उसके सामने हमारे कुछ दोस्त बैठ के हम कुछ खाने के लिए हमने ऑर्डर कर दिया था पड़ोस की दुकान से, तो हम वहाँ बैठे थे स्टूल लगा के, जो कि वीडियोस में भी देखा जा सकता है।
हम्म। हम्म।
फिर पुलिस की दो जिप्सी आती हैं, जिनमें एसएचओ खुद आते हैं, सब इंस्पेक्टर आते हैं और एएसआई आते हैं, कई सारे मिलके करीब बीसों जवान आते हैं और वो <clears throat> हमारे साथियों को पकड़ना शुरू कर देते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
बल्कि ना केवल हमारे साथियों को, बल्कि जो उनको हाथ लगा उसको भी उन्होंने उठा लिया।
हम्म।
दो ऐसे लोग भी हमारे साथ उठा लिए जिनका इनसे कोई लेना देना नहीं था।
हम्म।
और उसमें से चुनकर मुझे और मेरे एक साथी थे वाजिद, उन दोनों को उठाया।
हम्म।
बल्कि ये पता करा पहले वहाँ मौजूद लोगों से मुख्तियार कौन है।
हम्म। अच्छा, नाम पूछ रहे थे।
तो मुख्तियार, हाँ, नाम पूछ के उन्होंने ये कहा मुख्तियार कौन है, उसको मुझे पकड़ के लेके गए।
हम्म। हम्म।
बाकी और दूसरे साथियों को कुछ नहीं किया, पकड़ भी लिया था तो उनको छोड़ दिया था। एक हमारे साथी हैं, सरकारी नौकर हैं वो, उनको पकड़ा, उनको पकड़ के थाने ले गए।
हम्म। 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 हम्म।
थाने ले गए तो वहाँ ले जाकर उन्होंने एक सौ इक्यावन में मुकदमा दर्ज कर दिया और हमें बंद कर दिया। हमने कहा ठीक है, विरोध कर रहे थे, पुलिस को लगता है तो बंद कर दिया, तो कोई बात नहीं, होता रहता है, छोड़ देंगे कल।
हम्म। हम्म। हम्म।
इस सब के बाद क्या हुआ, रात में विधायक महोदय की कोठी पे एक व्यक्ति रहता है, लोहारों का एक लड़का है मुश्ताक।
हम्म। हम्म।
उस मुश्ताक नाम के लड़के को सेट किया गया।
हम्म।
उसने हमारे दस पंद्रह साथियों के खिलाफ नाम दर्ज, मुकदमा दर्ज कराया, डकैती का मुकदमा दर्ज कराया।
हम्म। हम्म। अच्छा, वहाँ पे कोई उस टाइम पे थे मुश्ताक जब आप क्या नाम है विरोध कर रहे थे या फिर इस तरीके की ये पुतले फूंके जा रहे थे, उस टाइम पे था मुश्ताक?
मुश्ताक वहाँ, जैसा साथी बता रहे थे, मुश्ताक वहाँ था।
हम्म।
उनका हम जब जब हमने पुतला नहीं फूका था उससे पहले वो किसी साथी की हमारे की वीडियो बना रहे थे। हमारे साथी जो वहाँ बैठे थे उनकी चुपके से वीडियो बना रहा था।
अच्छा,
तो वो वो फ़ोन, हाँ वो फ़ोन लेकर हमारे साथियों ने उससे ये कहने लगे कि वीडियो क्यों बना रहे हो।
हम्म।
हमारे साथियों ने विरोध किया उसका।
हम्म।
फिर उससे ये कहा कि वीडियो डिलीट कर दे।
हम्म।
वो इस बात पे माना नहीं। फिर उस साथी ने उसका वीडियो लेके हमने कहा इसका डिलीट करवा देंगे, इससे हम अपना जिस काम से आए हैं पहले ये काम कंप्लीट कर लेते हैं, फिर इसका फ़ोन लौटा देंगे।
हम्म।
तो <clears throat> जैसे ही हमने वो पुतला उतला जला लिया तो उसके बाद उसका फ़ोन भी लौटा दिया गया।
हम्म। अच्छा, फ़ोन आप लोगों ने दे दिया?
उसी हाँ, वापस लौटा दिया। उसको किसी ने पीटा नहीं, मारा नहीं, बल्कि कुछ साथी कह रहे थे, हा हुल्लड़ कर रहे थे। आगे बढ़ के मैंने सबसे ये कहा था किसी ने अगर इसको हाथ भी लगाया तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा, क्योंकि वो लोग साजिशन ये करना चाहते थे। उस सबको मुद्दे को डाइवर्ट करने के लिए वो साजिश कर रहे थे, तो उसके इसलिए हमने उनको बोला कि इसको कोई कुछ नहीं कहेगा। फिर हमको थाने ले गए वहाँ पे, तो उस लड़के को बुला के उसके नाम से हमारे नाम मुकदमा दर्ज कराया गया।
तो मतलब शिकायत शिकायत बाद में दी गई?
डकैती का। शिकायत बाद में दी गई।
जब आप लोग हिरासत में ले लिए, थाने में
हमें हिरासत में जब ले लिया गया, वो लड़का थाने भी गया हमारे साथ साथ।
हम्म।
उसने कहा मेरा फ़ोन मिल गया है, मैं कोई मुकदमा नहीं करना चाहता, कार्रवाई नहीं करना चाहता। वो लड़का वहाँ से चला गया।
हम्म।
वो लड़का चला गया। उसके बाद दो घंटे बाद,
हम्म।
वो दो घंटे बाद आता है, पुलिस भी उससे कहती है कि अब क्या नया ड्रामा हो गया। तो कहता है यार मैं मेरे मेरी गर्दन पे फंदा लगा पड़ा है, मेरे ऊपर दबाव है, एमएलए साहब से बात कर लो आप।
हम्म। हम्म।
तो बहुत सारी चीज़ें हैं, मैं उनको नहीं करना चाहता, मैं नाम नहीं लेना चाहता, लेकिन ये है, मैं तो बल्कि बहुत दिन पहले से कह रहा हूँ कि हमारे इलाके में ऐसा डर बना रखा है मुकदमों का, झूठे मुकदमों का।
हम्म।
हमारे साथी हैं कई सारे, उनको बंद करा रखा है झूठे सच्चे मुकदमे। अब ये जो मुकदमा हुआ, हमको एक सौ इक्यावन में जमानत मिल गई, लेकिन वो मुकदमा एज इट इज़ है आज भी।
हम्म।
वो इसलिए रखा उस मुकदमे को कि अभी अगर मुझे उसमें बंद करवाते तो हंगामा हो जाता, हंगामा हो जाता डकैती के मुकदमे में हमें बंद करवाते तो।
हम्म। हम्म।
तो इन्हें बहुत चालाक लोग हैं, ये क्या करते हैं, ऐसे मुकदमे को पेंडिंग पटकवा देते हैं।
हम्म।
अरेस्टिंग। अब मैं खुला घूम रहा हूँ, रोज़ थाने जा के सामने से निकलता हूँ, पुलिस के लोगों से भी मिलता रहता हूँ, कहीं मिल जाते हैं तो गली चौराहों पर।
हम्म।
अब नहीं पकड़ेंगे मुझे, अरे मेरा नाम मुकदमा है तो मुझे अभी पकड़ो ना।
हम्म।
लेकिन उसको आप पेंडिंग रख के जब पकड़ेंगे, जब कोई ऐसा मौका होगा, जब मैं नॉमिनेशन भरूंगा, जब मैं चुनाव के से दस दिन पहले, बीस दिन पहले, महीने भर पहले, क्योंकि डकैती के मुकदमे में कम से कम दस साल की सज़ा होती है और ज़्यादा से ज़्यादा आजीवन कारावास भी हो सकता है। आप।
दो तीन महीने से पहले जमानत उसमें नहीं होगी। तो इसलिए ऐसे टाइम के इंतज़ार में रहते हैं कि जब व्यक्ति तुम्हारे खिलाफ बोले, तुम्हारे खिलाफ आवाज़ उठाए, तुरंत उसका गला दबा दो।
हम्म। तो आप लोग ये चाहते थे कि अगर आपके ऊपर डकैती का मुकदमा दर्ज था तो आपको अंदर रखते, आपको बाहर क्यों छोड़ा गया? ये आपका सवाल है।
हाँ, मैं ये कह रहा था, अगर अगर डकैती का मुझ पर मैंने डकैती घेरी है, हम सारे साथियों ने डकैती करी है, तो अभी तो हम जेल के ही अंदर हैं, अभी तो हम पुलिस के ही हाथ में, हमें छोड़ क्यों रहे हो, हमें रखो ना अंदर ही।
हाँ। हम्म। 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 तो इसका मतलब ये है कि झूठा मामला है सब।
लेकिन सरासर झूठा मामला था।
हम्म।
और मैं तो ये कहता हूँ, अरे मान लिया मैंने तो तुम्हारा सच्चा मान लिया, लेकिन तुम मुझे पकड़ क्यों नहीं रहे?
हम्म। जेल के अंदर रखो, बंद करो।
अभी जेल के रख, अंदर रखो, कम से कम मैं दो तीन महीने में छूट के आ जाऊंगा, तो मैं चुनाव तो लड़ लूँगा अपना, मुझे चुनाव में तो दिक्कत नहीं आएगी अब।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन ये मौके की तलाश में है।
तो ये यानी बहुत बड़ी साजिश है आपके खिलाफ।
राजनीति में मुर्दे गाड़े नहीं जाते, बताए, सही समय आने के लिए दफनाए जाते हैं।
हम्म। हम्म।
मुर्दे सही समय आने तक उनको अंदर रखा जाता है।
हम्म।
अभी जैसे ही वो सही समय आएगा उनको उखाड़ लेंगे।
हम्म। तो अब आप लोग क्या चाहते हैं, क्या मैसेज है आपका इलाके के लोगों को?
इलाके के लोगों को मेरा तो ये मैसेज है, डरना नहीं है, किसी भी सूरत में डरना नहीं है।
हम्म। हम्म।
ये फर्जी लोग हैं, मक्कार लोग हैं, समय की धारा को नहीं समझ रहे।
हम्म।
इस समय हमें ज़रूरत है ऐसे नेतृत्व की जो इस सदी को और इस सदी की चुनौतियों को समझता हो, इस सदी की अपॉर्चुनिटियों को समझता हो, इस समय के अवसरों को समझता हो।
हम्म। हम्म।
और वो वो व्यक्ति समझेगा इस समय के अवसर और चुनौतियों को जिसको समझ होगी। अब इन्होंने डंडे से राज किया है, लोगों को डरा के धमका के। आज मैं उधर गया था, जमसी सरपंच है कठौड़ का, उसके ऊपर इतने फर्जी मुकदमे लगा दिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
कितने लोग हैं कराते फिरते हैं, कितने लोग, वो बता रहा था मुझे जो डीग की जेल में कुछ दिन रहा, कह रहा है डीग की जेल भरी पड़ी है मंत्री जी के झूठे लगाए मुकदमों से।
अच्छा, सारे लोगों ने
हाँ, आप जाएं कभी डीग की जेल में इंटरव्यू करके आए उन लोगों का, ज़्यादातर लोग वो हैं जिनको इन्होंने झूठे मुकदमों में फंसाया है।
हम्म।
तो ये इस तरह का राज है, इनको समय
तो आप यानी कि जेल जाने के बाद भी अभी भी नहीं डर रहे हैं?
डरना। मैंने बल्कि एक जेल में एक कविता लिखी और जेल में रहते रहते मैं बैठा था, तो मैं डरना तो बहुत, मैं तो कभी डरा ही नहीं इनसे।
हम्म। तो ना डरेंगे।
मेरा, मैं तो डरने का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। जेल में मैंने एक कविता लिखी, ओ जालिम कितना ही कर ले जुलम या तेरा जुलम सुना डर से, ओ जालिम कितना ही कर ले जुलम या तेरा जुलम सुना डर से, खुदा सू सिर्फ डरणिया हम, खुदा सू सिर्फ डरणिया हम, जातियरी जियल सुना डर से, खुदा सू सिर्फ डरणिया हम, जातियरी जियल सुना डर से, जुलम की थोड़ा ही दिन की है बात, जुलम की थोड़ा ही दिन की है बात, न्याय को परचम लहरानो जुलम की थोड़ा ही दिन की है बात, न्याय को परचम लहरानो ओ जालिम कितनो ही कर ले जुलम यतेरा जुलम सुना डर से, खुदा सू सिर्फ डरणिया हम जतेरी जेल सुना डर से।
चलिए, तो मतलब जो लोग कहीं ना कहीं मुख्तियार साहब का मानना है कि जो लोग डरे हुए हैं उन्हें डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि थोड़ा वक्त के बाद में फिर वो दौर भी आएगा जब न्याय आप लोगों को मिलेगा। खैर, ये इनका मानना है, लेकिन देखना ये होगा कि आने वाले समय में किस तरीके की राजनीति होती है, किस तरीके का माहौल चुनाव में आ, पैदा होता है, ये वक्त करेगा। इसके अलावा इस पूरे प्रकरण को लेकर के आप क्या कुछ सोचते हैं वो भी आप अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में ज़रूर रखिएगा। हाँ,
एक चीज़ और जो हमारी मांग थी इस प्रकरण में, हम ये चाहते थे कि जाहिदा ने अगर मौलवी साहब का अपमान किया है तो वो खुद माफ़ी मांगे, लेकिन उनकी अकड़ इतनी बड़ी है, उनका घमंड इतना बड़ा है कि उनके ससुर, उनके पति वो तो माफ़ी मांग रहे हैं लगातार मौलाना से, उनके घर पे बैठे रहे जमावड़ा देकर, इलाके के लोग उनके जो इर्द गिर्द जो लोग रहते हैं वो जमावड़ा दे के बैठे रहे, माफ़ी मांगी उन्होंने।
हम्म। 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 लेकिन
लेकिन हमारी मांग ये थी कि गलती तो करे आप और माफ़ी मांगे कोई और, ये कौन सी इंसानियत की बात है?
हम्म।
अगर आपने गलती की है तो माफ़ी भी तो आप ही मांगे।
तो माफ़ी नहीं मांगे। हम्म। तो हो सकता है।
तो उन उनकी क्या बेइज्जती हो जाती? मौलाना धर्म गुरु हैं किसी और और मौलाना का अपमान नहीं हुआ, पूरे इलाके का अपमान हुआ है, पूरे इलाके के लोगों का अपमान हुआ है। दूसरे धर्म के लोगों से कहते हैं तो दस दस बार माफ़ी मांगते हैं। अंबेडकर साहब की प्रतिमा पर इन्होंने जूता पहन के मालाएं डाली, हमने सबने उसका खंडन किया, हमने सबने कहा गलत किया है, गलत तरीका है ये।
हम्म। हम्म।
उस पर इन्होंने माफ़ी मांगी, हाथ जोड़ के माफ़ी मांगी, दस दस बार माफ़ी मांगी।
तो अब भी मांगनी चाहिए।
तो अब भी मांगनी चाहिए थी, क्या अपमान हो जाता, क्या छोटे हो जाते इससे? लेकिन हमारे लोगों को नहीं, गलती स्वीकार नहीं की उन्होंने।
तो उन्होंने गलती अपनी स्वीकार की?
उन्होंने एक वीडियो जारी किया है, उसमें बल्कि ये कहा है कि ऐसा कुछ नहीं हुआ, हमने ऐसा कुछ नहीं करा, मौलवी साहब को गलतफहमी हुई है, ऐसे वैसे बहुत सारी बातें हैं।
हम्म।
तो ये लोगों में इनमें अकड़ है।
तो सिरे से खारिज कर दी सारा मामला।
खा देखो, दो दोनों दो अलग अलग नैरेटिव हैं। अंदर जाके बंद कमरे में तो पैर पकड़ते हैं, माफ़ी मांगते हैं, मौलवी साहब से आप जाके मिलना, वो तो कहते हैं मेरे पैर पकड़ लिए, अंदर बाहर आकर वो ये है कि एक, एक राजनीति है ना, मतलब एक अकड़ घमंड कि लोगों को ये कहना है नहीं हम हमारी अकड़ है, हम हैं, हमारा घमंड है, हमारा गुरूर है।
हम्म। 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 हम हैं। हम्म। हम्म।
मैं कहता हूँ ये घमंड और गुरूर तो अल्लाह ने किसी का छोड़ा ही नहीं।
हम्म।
खुदा को और खुदी को तो बैर है।
हम्म।
जो आदमी खुद ही करेगा, जो आदमी घमंड करेगा, जो अकड़ेगा, जो अल्लाह की ज़मीन पर अकड़ के चलेगा, अल्लाह ताला उसको नस्ते नाबूद करके रहेगा। तो ये जो अकड़ है इनकी, ये इस तरफ इशारा है कि जब आदमी का बुरा बखत आता है तो वो अक्के बक्का करने लगता है, जैसे ये कर रहे हैं। कभी मौलाना को उल्टे सीधे बोला, कभी उनके जुनैद नासिर के परिवार वालों को उल्टा सीधा बोला। इल्ज़ाम लगाते हैं हमारे ऊपर कि हम गलत बोल रहे हैं, उल्टा बोल रहे हैं। अरे इन खुद लोगों को तकलीफ़ पहुंचा रहे हैं, खुद लोगों का शोषण कर रहे हैं।
चलिए चलिए, ये कहीं ना कहीं इलाके के लोगों ने भी देखा कि क्या कुछ हुआ, इलाके के लोगों ने ये चीज़ भी समझी कि किस तरीके का मामला क्रिएट हुआ। लेकिन देखना ये है कि आने वाले समय में क्या कुछ हालात कामा विधानसभा के बनते हैं।